नमस्कार, Digiana News के खास कार्यक्रम ज्ञानोदय में आपका स्वागत है। मैं हूं डॉक्टर प्रतीक श्रीवास्तव। आजकल के नौजवान वैसे तो मल्टीनेशनल कंपनियों में फाइव डिजिट की सैलरी में अपना कैरियर बनाना चाहते हैं, विदेश जाकर पढ़ना चाहते हैं, वहीं बसना चाहते हैं और वहीं किसी मल्टीनेशनल कंपनी में जॉब पाकर वाइट कॉलर जॉब करना चाहते हैं। लेकिन इन सब के परे कुछ नौजवान ऐसे भी होते हैं जो राष्ट्र की, भारत माता की सेवा करना चाहते हैं और इसके लिए वो अपना करियर सशस्त्र सेनाओं में ढूंढते हैं। ज़बरदस्त मेहनत और दुनिया के सबसे कठिन इंटरव्यू को पास करके, सबसे कठिन परीक्षा को पास करके कुछ नौजवान भारतीय सेना में अधिकारी बनते हैं, ऑफिसर्स बनते हैं। उन्हीं में से एक हैं हिमांशु पांडे। हिमांशु पांडे ने हाल ही में सी डी एस क्लियर किया है और ऑफिसर ट्रेनिंग एकेडमी चेन्नई में उनका सिलेक्शन लेफ्टिनेंट पद के लिए हुआ है। हिमांशु पांडे Indore की बहुप्रसिद्ध फोर्स एकेडमी के विद्यार्थी हैं। फोर्स एकेडमी के डायरेक्टर लखन सिंह यादव हैं, जो पिछले कई वर्षों से सशस्त्र सेनाओं के लिए नौजवानों को तैयार कर रहे हैं, छात्राओं को, छात्र छात्राओं को तैयार कर रहे हैं। और इस वर्ष फोर्स एकेडमी का अगर रिकॉर्ड की बात की जाए तो इस वर्ष फोर्स एकेडमी के अठारह बच्चे अग्निवीर में सिलेक्ट हुए हैं, आठ बच्चे ऑफिसर्स के लिए सिलेक्ट हुए हैं। इसमें से दो छात्राएं नेवी के लिए सिलेक्ट हुई हैं, दो बच्चे एनडीए में सिलेक्ट हुए हैं, एक बच्चा ऑफिसर्स ट्रेनिंग गया बिहार के लिए सिलेक्ट हुआ है, एक बच्चा हिमांशु पांडे जो हमारे साथ बैठा हुआ है वो ओटीए चेन्नई के लिए सिलेक्ट हुए हैं और एक बच्चा एफ कैट यानी एयरफोर्स के लिए सिलेक्ट हुआ है। तो बहुत ही ब्राइट रिकॉर्ड, बहुत ही ब्राइट करियर है फोर्स एकेडमी का। नौजवानों को राष्ट्र सेवा के लिए तैयार करते हैं। आप दोनों का बहुत स्वागत है और हिमांशु आपको बहुत बधाइयाँ देता हूँ, बहुत मुबारकबाद देता हूँ कि आपने भारतीय सेना की एक सबसे कठिन परीक्षा को पास किया।
Thank you sir.
आ, क्या बात थी, क्या मन में ऐसे जज्बा था कि आपने सेना में जाने के चुना, जबकि आप और भी कई अच्छे करियर बना सकते थे जिसमें बहुत ज़्यादा तनख्वाह मिलती है और जीवन का खतरा कम रहता है?
सर मैं बेसिकली बिहार से बिलोंग करता हूँ। मेरे पापा यहाँ पर आए थे अपनी तैयारी करने के लिए। आफ्टर मेरी फैमिली यहाँ पर सेटल हो गई और मुझे लगा कि शुरू से ही मेरे पापा जेसीओ की तैयारी कर रहे थे, जूनियर कमीशन ऑफिसर होता है उसमें टीचर की, उनको बस मेरिट आउट हो गए थे दांत की वजह से। और मेरे फैमिली में भी मेरे भैया है एयरफोर्स में, सोल्जर है मेरे भैया, उसकी वजह से मुझे थोड़ा डिफेंस को लेकर मन में आया कि मुझे डिफेंस में जाना चाहिए, आर्मी में जाकर देश सेवा कर सकता हूँ, पापा का सपना पूरा कर सकता हूँ। उस कारण से मुझे लगा कि डिफेंस में मेरा करियर मैं अच्छे से बना सकता हूँ, ऑफिसर्स के लिए, ऑफिसर के पद के लिए जा सकता हूँ।
तो अब आप जब लेफ्टिनेंट पद के लिए सिलेक्ट हो गए हैं ओटीए चेन्नई जा रहे हैं आप, तो भारतीय सेना में लेफ्टिनेंट बनना एक बहुत बड़ी बात होती है।
यस
आप सेना को लीड करेंगे जब किसी भी मोर्चे पे आप जाएंगे किसी भी उस पर, तो सेना को लीड करेंगे, आपके पीछे एक प्लाटून चलेगी, तो बहुत ही गर्व का विषय होता है, गौरव का विषय होता है।
यस
तो आपको मन में इस तरह का कोई भाव तो नहीं, डर तो नहीं कि जान का खतरा रहता है हमेशा सेना में काम करो तो बहुत ही कठिन परिस्थितियों में आपको काम करना पड़ता है और बहुत ही चुनौतियाँ रहती हैं और हर पल चुनौतियाँ बदलती रहती हैं। तो आप मानसिक रूप से और शारीरिक रूप से, हालांकि मुझे बहुत ही दुबले पतले नजर आ रहे हैं आप, तो क्या मानसिक और शारीरिक रूप से आप तैयार हैं किसी भी चुनौती का सामना करने के लिए?
यस सर, मैं बिल्कुल भी तैयार हूँ। शुरू से यही सपना रहा है कि डिफेंस ज्वाइन करना है और उस हिसाब से अभी आपने बताया कि अभी शारीरिक तो थोड़ा कमज़ोर हूँ, पर वहाँ जाने के बाद ट्रेनिंग के दौरान हमें शारीरिक मजबूत, मानसिक मजबूत किया जाएगा। और जो हमारा एसएसबी इंटरव्यू होता है उसमें भी ऐसे ऐसे टेस्ट होते हैं, जैसे साइकोलॉजी टेस्ट, जो मानसिक चेक कर लेते हैं कि इस बंदे में, इस लड़के में वो जज्बा है कि नहीं, ये प्लाटून लीड कर सकता है कि नहीं, ये अपने यूनिट को कहीं आगे तो नहीं छोड़ सक छोड़ देगा, या इसमें ज़्यादा गुस्सा तो नहीं भरा है। ये हमारा पाँच दिन में बेसिकली टेस्ट होता है वहाँ पर कि हम तैयार है कि नहीं। एक
मेंटल एप्टीट्यूड जिसको टेस्ट बोलते हैं, उसमें आप खरे उतरे।
हाँ,
पर मैं ये जानना चाहता हूँ इस टेस्ट को पास करने में फोर्स एकेडमी और लखन सर की, कर्नल बर्मन सर की क्या भूमिका रही? जब आप यहाँ आए थे तब कितने बड़े थे, किस क्लास में पढ़ते थे और कितने साल, कितने समय आपने फोर्स एकेडमी में रहकर इस लायक आप बने कि आप ऑफिसर बन गए?
मैं बारहवीं के बाद मैंने बीए किया यहीं से। मैं बेसिकली पीथमपुर से हूँ। अब मैं पीथमपुर से आया, यहाँ पर बीए किया मैंने अटल बिहारी वाजपेयी से, और मैंने वहाँ से एनसीसी की तैयारी करते हुए एनसीसी भी कर रहा था, नेशनल कैडेट कॉर्प्स, वहाँ से मैंने तीन साल एनसीसी किया। साथ में मैंने एक साल यहाँ Force Defense Academy में सीडीएस की रिटर्न की तैयारी करी और तीन बार मैं लखन सर और कर्नल मनोज बर्मन सर के साथ इंटरव्यू के लिए तैयारी के लिए बैठ चुका हूँ। और वहाँ मुझे हर छोटी छोटी बारीकियाँ जो इंटरव्यू में इंटरव्यू में जो पूछा जाता है, हर one day test, two day test, psychology test, WAT, TAT, हमको पिक्चर दिखा के जो भी छोटी छोटी बारीकियाँ होती है वो हमको समझाया गया। छः सात घंटे की क्लासेस सीडीएस की लगी, सीडीएस की छः से सात घंटे की क्लासेस लगती थी, उसमें सारे सब्जेक्ट कवर होता है, क्योंकि यूपीएससी एग्ज़ाम ले रही है तो उसमें बहुत सारे सब्जेक्ट आते हैं, मैथ, इंग्लिश और जीएस के सारे सब्जेक्ट, हिस्ट्री, ज्योग्राफी, पॉलिटी, उसकी तैयारी हमको छः सात घंटे तैयारी करने के बाद हम चार घंटे लाइब्रेरी में बैठते।
फोर्स एकेडमी ने आपको मदद पहुंचाई, फोर्स एकेडमी से आपको ऐसा लगता है कि फोर्स एकेडमी में आने की वजह से आपका सिलेक्शन हुआ?
बिल्कुल सर, गाइडेंस एक टीचर की गाइडेंस ही होती है, टीचर गाइड कर सकता है आपको, पढ़ना आप पर है। हमको एक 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 घंटे जो सारे सब्जेक्ट को पढ़ाया जाता था, उसके बाद हम चार घंटे लाइब्रेरी में बैठते थे। और टीचर्स का पढ़ाने का नज़रिया, महेंद्र यादव महेंद्र यादव सर है जो ज्योग्राफी को आपके माइंड में पूरा फीड कर देते हैं। इंग्लिश सर से, लखन सर से मैंने इंग्लिश की तैयारी करी है।
ये कॉन्सेप्ट सिखाकर कॉन्सेप्ट कॉन्सेप्ट हम वीके सिन्हा से फिर बुक लगा लेते हैं। गाइडेंस महत्वपूर्ण होता है किसी भी एग्ज़ाम को निकालने के, वो टीचर।
आपको लगता है कि इसी गाइडेंस की वजह से आज आप ऑफिसर की परीक्षा पास कर पाए?
यस सर, बिल्कुल सर, बिल्कुल।
बहुत धन्यवाद हिमांशु। मैं आपके सर से बात करना चाहूँगा। इस वक्त लखन यादव हमारे साथ मौजूद हैं, डायरेक्टर हैं आप फोर्स एकेडमी में। लखन सर, आपने अपने करियर में बहुत सारे बच्चे, मुझे जहाँ तक याद है जितना मैं आपको जानता हूँ, मैं समझता हूँ आपने सैकड़ों बच्चे जो है वो सेना में भेजे होंगे, जिसमें सैनिक से लेके लेफ्ट ऑफिसर तक हैं।
जी। ऑफिसर्स तक।
इस बार का अगर रिकॉर्ड की बात की जाए तो जैसे कि आपके आठ बच्चे सेलेक्ट हुए, तो मुझे उनके बारे में बताइए कि आपने क्या विशेष आपने मेहनत की कि इतना अच्छा आप रिजल्ट दे पाए।
जी। कोरोना के बाद में एक बहुत बड़ी चुनौती थी बच्चों की, क्योंकि एक साल लगभग बच्चों की पढ़ाई हो नहीं पाई थी, तो हमने उनके लिए एक शेड्यूल तय किया। सुबह आठ से लेकर के रात को आठ तक हमने बच्चों को वहीं रखा, जितना पढ़ाया उसके बाद में उनको पढ़ने के लिए वहीं बिठा करके प्रेरित किया, क्योंकि कोविड में बच्चों की आदत छूट चुकी थी, इतनी लंबी सीटिंग बच्चे दे नहीं पा रहे थे, तो वो एक रामबाण साबित हुआ और उसी वजह से बच्चे एनडीए और एफकेट और इन सारी परीक्षाओं को क्लियर करके एकेडमी ज्वाइन कर पाए।
तो जैसे कि आपने कहा कि अग्निवीर में आपके अठारह बच्चे सेलेक्ट हुए हैं एयरफोर्स के लिए, और ये जो ऑफिसर्स में आपके आठ बच्चे सेलेक्ट हुए हैं, दो नेवी में हुए हैं, एफ केट में भी एक बच्चा सेलेक्ट हुआ है, गया के लिए भी सेलेक्ट हुआ है, चेन्नई के लिए भी सेलेक्ट हुआ है, दो बच्चे एनडीएस में सेलेक्ट हुए हैं।
एयरफोर्स के लिए। जी। आठ बच्चे। जी। जी। जी।
तो इनके लिए और जो अग्निवीर के सैनिक हैं उनके लिए, उनके लिए दोनों के लिए निश्चित रूप से आपके एकेडमिक प्रोग्राम्स अलग अलग होंगे।
दोनों के लिए अलग अलग, क्योंकि दोनों की
क्या डिफरेंस रहता है दोनों प्रोग्राम में?
अग्निवीर की जो परीक्षा होती है वो अपने आप में अलग होती है। जैसे आर्मी में भी जो बच्चे गए हैं अभी महू और भोपाल एआरओ से लगभग पचास की संख्या में बच्चे गए हैं सैनिक के रूप में, उसमें पहले दौड़ होती है, फिर रिटर्न होता है और उसका मेडिकल और ये सारी प्रक्रिया होती है। और ऑफिसर्स की अगर बात करें तो इस पर पहले रिटर्न एग्जामिनेशन होती है जो यूपीएससी कंडक्ट कराता है, और यूपीएससी का अपना एक लेवल है, तो उस लेवल की एग्जाम जब बच्चा क्लियर करता है उसके बाद में एसएसबी इंटरव्यू, जो कि अपने आप में हिंदुस्तान का सबसे बड़ा इंटरव्यू है, क्योंकि इतना लंबा कोई इंटरव्यू चलता नहीं है। पर इसमें कर सबसे
सबसे कठिन परीक्षा भी मानता हूँ मैं इसे, देश की सबसे कठिन परीक्षा है ये, एनडीएस की परीक्षा, सीडीएस की परीक्षा।
हाँ, अगर ये टॉप फाइव एग्जामिनेशंस के अंदर आती है तो इसमें अगर देखा जाए, क्योंकि इंटरव्यू सबसे कठिन है, क्योंकि इतना इंटरव्यू आईएएस का भी नहीं होता जितना एसएसबी इंटरव्यू होता है, तो उसमें बच्चों को मानसिक रूप से मजबूती कैसे मिले और वो उनकी ट्रू पर्सनालिटी कैसे बाहर निकाल करके लेकर आ सके, जो छोटी छोटी कमियां होती हैं बच्चों के स्वभाव में उसको कैसे दूर किया जा सके, तो वो रेगुलर जब हम टच में रहते हैं, उनके साथ में रहते हैं पूरे टाइम, तो वो हमें समझ में भी आता है कि बच्चा कहाँ लैक कर रहा है, इसको किस चीज़ की ज़्यादा आवश्यकता है, और उसी तरह से उसको गाइड किया जाता है।
तो लखन सर, ये आ, और क्या सुविधाएं आपकी एकेडमी में हैं, एक तो मैं जानना चाहता हूँ। दूसरा मैं जानना चाहता हूँ कि कौन सी सही उम्र रहती है कि किस क्लास में बच्चा आपको सौंप दिया जाए तो आप उसको भारत माता का सपूत बना देंगे, सैनिक बना देंगे, ऑफिसर बना देंगे।
आपके दूस आपके आपके दूसरे सवाल का जवाब पहले दूंगा कि जो सही उम्र है वो क्लास टेंथ के बाद है, क्योंकि एनडीए के लिए उम्र का एक बहुत बड़ा बंधन होता है।
साढ़े अठारह वर्ष की उम्र अगर हो जाती है तो आप फॉर्म फिलअप नहीं कर सकते और साढ़े उन्नीस हो जाती है तो आप एनडीए ज्वाइन नहीं कर सकते। तो उम्र का एक बड़ा बंधन है। तो इसमें बच्चा यदि टेंथ के बाद से ही प्रिपरेशन करना स्टार्ट करेगा तो निश्चित तौर पर उसके इलेवन ट्वेल्थ का रिजल्ट भी बहुत अच्छा आएगा, साथ ही वो एनडीए के लिए भी चयनित हो जाएगा। और ऐसे बच्चे जो ट्वेल्थ पास हो चुके हैं वो सीडीएस और एफकेट की तैयारी कर सकते हैं, तो उन्हें ट्वेल्थ के तुरंत बाद ही वो कोर्स ज्वाइन कर लेना चाहिए ताकि उनके पास प्रिपरेशन का पूरा समय रहे और उस समय के दौरान बच्चा अपने आप को ठीक से, जैसे हिमांशु ने किया।
जैसे हिमांशु ने किया। जी। और और सुविधाएं क्या हैं?
और साथ ही सुविधा सुविधाओं की अगर बात करें तो सबसे बड़ी चीज़ होती है कि आपको पढ़ाने वाले टीचर्स स्थायी हैं या नहीं। तो Force Defense Academy पर यही है कि हमारे जितने भी डायरेक्टर्स हैं वो चारों पढ़ाते हैं और उनको खुद को रिजल्ट की बड़ी चिंता होती है, परवाह होती है, तो बच्चों के साथ हमेशा लगे रहते हैं। तो हम लोग छः से, मैं इंग्लिश पढ़ाता हूँ, साथ में साइंस भी पढ़ाता हूँ।
आप क्या पढ़ाते हैं? इंग्लिश पढ़ाते हैं।
तो बच्चे पहले तो six to seven hours class में बैठते हैं और उसके बाद में फिर उनको same day homework practice sheet दे करके वो सब करवा दिया जाता है। तो उसी का नतीजा है कि कम विद्यार्थी संख्या होने के बावजूद भी जो सिलेक्शन रेशियो है वो बहुत अच्छा है।
हिमांशु, अभी आप और फोर्स एकेडमी में रहते हो कभी और और तैयारी कर रहे हैं इस वक्त भी आप?
सर मेरी तैयारी हो गई है, फोर्स एकेडमी से जुड़ा हुआ हूँ मैं, कर्नल सर से बात करते रहता हूँ एसएसबी के रिगार्डिंग, और सर से भी बात करते रहता हूँ जब भी एग्ज़ाम निकलता है, जब एग्ज़ाम पास आता है तो कुछ भी अगर मन में ऐसा डर हो किसी सब्जेक्ट को लेके तो एक बार सर से बातचीत हो जाती है कर्नल सर से। जब एसएसबी इंटरव्यू देने जाते हैं उसके पहले ही थोड़ा गाइडेंस मिल जाता है।
क्या सवाल आपसे वहाँ इंटरव्यू में किए गए? जब आप गए तो आपसे क्या सवाल किए गए? मुझे पूरा पाँच दिन का तो मैं नहीं जाना चाहूँगा, लेकिन कुछ अगर महत्वपूर्ण कोई सवाल जो आपके दिमाग में हो जो पूछा गया वो जानना चाहता।
सर सर हमसे थिएटर कमांड के बारे में क्वेश्चंस पूछ लिया गया है और मैंने वो हमसे अचीवमेंट पूछते हैं ज़्यादातर, फैमिली बैकग्राउंड से क्वेश्चन पूछते हैं और हमको एक पीआईक्यू दिया जाता है पर्सनल इंफॉर्मेशन क्वेश्चनरीज का, उसमें जो हम लिखे रहते हैं अपने बारे में, अपने अचीवमेंट्स, उसको उसके बारे में हमसे क्वेश्चन होता है। मैंने एनसीसी किया है तो मेरे से एनसीसी से रिलेटेड भी काफ़ी क्वेश्चन पूछे गए, एनसीसी की भर्ती क्यों घटाई जा रही है।
ये थिएटर कमांड क्या है?
थिएटर कमांड सर बेसिकली है कि जो तीनों सेनाओं के ऑफिसर्स को एक साथ करने पे बात चल रही है, थोड़े ऑफिसर्स की संख्या घटाने पे बात चल रही है और एनडीए को बढ़ावा देने पे बात चल रही है, क्योंकि एनडीए में बच्चा चला जाता है ट्वेल्थ के बाद ही और तीन साल एनडीए में ही रहता है, उसकी साढ़े चार साल की लगभग ट्रेनिंग होती है, तो वहाँ से ऑफिसर्स अच्छे निकलते हैं। तो थोड़े जो जैग एंट्री टेस्ट, हाँ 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 थिएटर कमांड उसी पे भी चार्ज चल रहा है।
ये कर्नल जो जनरल रावत थे उन्होंने सोचा था थिएटर कमांड के बारे में, हालांकि वो एक बहुत ही दुखद विमान दुर्घटना में अपनी पत्नी के साथ नहीं रहे, तो उन्होंने सोचा था, तो उस बारे में आपसे सवाल किए गए।
Yes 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 sir, theatre command.
तो उसमें लखन यादव सर की और कर्नल वर्मन साहब की क्या आपको पढ़ाई कुछ चीज़ें थी जो पुरानी पढ़ी हुई थी जो आपको वहाँ काम आई?
बिल्कुल सर, हमसे ग्रुप डिस्कशन में जो टॉपिक्स मिलते हैं वो जो वर्ल्ड अफेयर्स, मेरा जो पूछा गया कि आपका हॉबी क्या है, तो हॉबी मुझे कर्नल सर ने ही बताई कि वर्ल्ड अफेयर्स में मैं अच्छा था तो वर्ल्ड अफेयर्स आप ले सकते हैं, वर्ल्ड अफेयर्स इंटरनेशनल अफेयर्स से जुड़े हैं तो इंटरनेशनल अफेयर्स थिएटर कमांड भी उसी के अंदर आता है, क्या चल रहा है देश दुनिया में, वर्ल्ड में, इंटरने इंडिया का रिलेशन किसके साथ है, ये सब बताते थे हमको कर्नल सर। वो छोटी-छोटी बातें काफ़ी हेल्प करी एसएसबी में इंटरव्यू के दौरान।
लखन भाई, ये बताइए कि आपकी फोर्स एकेडमी में इस वक्त कितने छात्र पढ़ाई कर रहे हैं?
लगभग 700 से साढ़े सात सौ बच्चों के आसपास बच्चे जो है साल भर में।
तो इतने बड़े बच्चों को पढ़ाने के लिए आपके पास संसाधन क्या है? आपके पास कक्षाएं कितनी हैं, हॉस्टल्स हैं कि नहीं है, मैदान है कि नहीं है, क्या किस तरह से साढ़े सात सौ बहुत बड़ा नंबर है?
संस्था का जो अग्निवीर विंग है वो बिल्कुल अलग है, उसमें ग्राउंड है हमारे पास में साढ़े चार एकड़ का पूरा, और ग्राउंड में ही ये गणेश नगर खंडवा नाका, तो वहाँ पर बच्चे, वहाँ सिर्फ अग्निवीर के, जी, तो वहाँ सिर्फ अग्निवीर के बच्चे ही ट्रेंड होते हैं।
ये कहाँ पर है? तो यहाँ अग्निवीर के बच्चे तैयार होते हैं, ग्राउंड इसलिए क्योंकि वहाँ दौड़ना पड़ता होगा उनको। और ये ऑफिसर्स बच्चे कहाँ तैयार करते हैं?
तो ये हमारा नवलखा जो ब्रांच है, जो हेड ऑफिस नवलखा पर है, हाँ पालदा के पास में, वहाँ पर हमारे पास में लगभग पंद्रह सोलह हज़ार स्क्वायर फीट जगह है, जिसमें बहुत अच्छे क्लासरूम्स, साथ में डाउट काउंटर, लाइब्रेरी, क्योंकि सिर्फ पढ़ाना ही एकमात्र वहाँ पर बात नहीं है, पढ़ाने के साथ साथ बच्चा जो क्लास में पढ़ रहा है या खुद से पढ़ के आ रहा है तो उसके जो डाउट्स आ रहे हैं तो वहाँ पर डाउट काउंटर पर आपके टीचर्स होना चाहिए, तो डाउट काउंटर्स पर हमारे टीचर हैं।
जी हाँ, पालदा के पास। तो वहाँ कितनी जगह है आपके पास? हम्म।
साथ में बच्चे रूम में अगर दो तीन बच्चे रहते हैं, अलग अलग बच्चों की अलग अलग हैबिट होती है, तो रूम पर ठीक से पढ़ नहीं पाते, तो उनके लिए डेडिकेटेड केबिन सिस्टम का जो लाइब्रेरी है वो लाइब्रेरी सुविधा उपलब्ध है। साथ में जो स्टडी मटेरियल है वो पूरा संस्थान की तरफ से दिया जाता है। तो ये तीन चार चीज़ें एडिशनल जो होती हैं।
तो ये रहने की क्या व्यवस्था करते हैं? क्योंकि जो साढ़े सात सौ बच्चे आपके पास हैं तो जाहिर है कि सब Indore के नहीं होंगे, आसपास के इलाके से भी बहुत आते होंगे, बड़वानी, धार, खरगोन, झाबुआ, खंडवा।
हाँ, बाहर से आते हैं, हाँ जी।
तो इनको रह, आपके पास हॉस्टल सुविधा भी है?
कुछ हॉस्टल से हमारे एफिलिएशन है जिसमें सौ डेढ़ सौ बच्चों के आसपास रहते हैं। बाकी बच्चे अपने हिसाब से, कुछ बच्चे रूम्स लेकर के रहते हैं, कुछ बच्चे ऐसे भी होते हैं जिनके परिवारजन ऑलरेडी Indore में रह रहे हैं, कुछ सर्विस कर रहे हैं, तो वो लोग जब फोर्स एकेडमी के बारे में देखते सुनते हैं, खासकर आपके इस चैनल के माध्यम से, तो वो भी अपने भाइयों बहनों को बुलाते हैं।
क्या अलग अलग कोर्स की अलग अलग फीस होती है?
हाँ, अलग अलग कोर्स के अलग अलग फीस होती है, पर वो बहुत एक तरह से अफोर्डेबल फीस जो एक नया शब्द चल रहा है कि बहुत मिनिमम फीस में मैक्सिमम सुविधा हम लोग प्रदान करते हैं।
कुछ स्कॉलरशिप की भी योजना रहती है कि मान लीजिए एक बच्चा आया, बहुत गरीब है, लेकिन आपको उसमें स्पार्क दिख रहा है, आपको लग रहा है कि ये बच्चा निश्चित रूप से ऑफिसर्स में सिलेक्ट हो सकता है, इसको अगर थोड़ा सा मौका मिल जाए, लेकिन ये आपकी फीस अफोर्ड नहीं कर सकता, तो ऐसे बच्चों के लिए जो टैलेंटेड है, जो मेरिट होल्डर हैं, उनके लिए आपके पास कोई स्कॉलरशिप की प्लानिंग रहती है?
जी। स्कॉलरशिप का तो अलग से प्लानिंग नहीं, पर एक मानवीय पहलू हमेशा साथ में रहता है और कई सारे बच्चों को हमने निःशुल्क भी पढ़ाया है। जैसे अभी MP पुलिस की जो एग्ज़ाम हुई थी तो हमने लगभग 20 से 22 बच्चियों को हमने निःशुल्क प्रशिक्षण दिया और वो बच्चियां चयनित हुई, आज Madhya Pradesh पुलिस में सेवा कर रही है।
उनको बिल्कुल निःशुल्क हमने तैयार किया। तो वो पहलू तो रहता ही रहता है। तो फोर्स एकेडमी पर अगर आते हैं और अगर पारिवारिक स्थिति में वो क्षमता नहीं है कि आप यहाँ रह करके वहन कर सके, तो निश्चित तौर पर।
तो हिमांशु, आप कितने घंटे पढ़ाई करते थे? कितने घंटे आपका आपका मैं शेड्यूल जानना चाहता हूँ, सुबह से लेकर शाम तक आपका क्या शेड्यूल रहता था?
सर सुबह आठ या आठ बजे उठने के बाद खुद से खाना बनाना, खाना वाना बनाने के बाद हम दो घंटा कोचिंग के पहले पढ़ते थे। आफ्टर बारह बजे से हमारी एक बजे से कोचिंग रहती थी, एक से सात साढ़े सात तक हमारी कोचिंग रहती थी। और कोचिंग के बाद जब कोचिंग में गाइडेंस मिल जाता है, खुद से पढ़ना तीन चार घंटे बहुत ज़रूरी है। फिर घर पे जाकर रात को तीन चार तीन घंटे लगभग नौ से बारह या नौ से एक बजे तक पढ़ना, उसके बाद यही रूटीन है सर।
तो खाना भी आप खुद ही बनाते थे?
यस सर, खाना भी खुद।
आप यहाँ अकेले रहते थे Indore में?
यस सर, Indore में अकेले रहे।
जब पीतमपुर से आना जाना नहीं किया आपने,
नहीं सर, सर टाइम चला जाता है उसमें, फिर दो घंटा आना जाने में टाइम।
तो क्या बनाना आता आपको? खाना बनाना सब आता है?
<laughs> सर अभी अभी रोटी सीखा हूँ, नहीं तो फिर चावल पे ही काफ़ी टाइम मैंने एक साल में चावल ही बहुत ज़्यादा खाए हैं, तो दाल चावल बना के सर अभी अभी रोटी बनाना आ गया है।
चावल, दाल चावल बना लेते हैं। लगा सर देखिए, ये जो बच्चे हार्ड वर्कर रहते हैं, जो हार्ड वर्किंग करते हैं, परिवार से दूर रह के और अपने लक्ष्य को पाने के लिए कोशिश करते हैं, वही बच्चे कामयाब होते हैं।
जी। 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 बराबर।
तो हमारे सामने हिमांशु पांडे का उदाहरण है। तो क्या मोटिवेशन आप देते हैं बच्चों को, जब आपके पास बच्चा आता है तो उसको क्या आप प्रेरित करने के लिए क्या आपके पास वाक्य होते हैं?
बच्चे हमारे पास आते हैं तो हम उनसे एक ही बात कहते हैं कि आप हमेशा अपने माता-पिता का चेहरा अपने दिमाग में रखिए, क्योंकि वो कितनी मेहनत करके आपको यहाँ भेज रहे हैं। अधिकतर जो बच्चे होते हैं मिडिल क्लास या लोअर मिडिल क्लास का बच्चा फौज में जाता है, जय जवान जय किसान, तो कहीं ना कहीं माता-पिता का जो संघर्ष होता है, जब वो बच्चे के दिमाग में हमेशा रहता है तो फिर वो बच्चा डाइल्यूट नहीं होता है। और दूसरा, हम लोग भी हमेशा बीच में रहते हैं, तो जब बच्चे कभी अप्स एंड डाउन्स आते ही हैं, थोड़ा बच्चा डीमोटिवेट होता है कई बार एग्जाम दे करके, तो उसको समझाते हैं और बच्चे समझ भी जाते हैं, और वो जो समझ जाते हैं नेक्स्ट अटैम्प्ट में निश्चित तौर पर एग्जामिनेशन निकाल लेते हैं। साथ ही ये जो चयनित बच्चे हैं ये स्वयं भी क्लासेस में जाते हैं और वहाँ बच्चों के सामने अपनी सारी अनुभव साझा करते हैं कि हमारा कैसे हुआ।
अच्छा,
तो ये दो चीज़ें बड़ा मोटिवेट करती है बच्चों को।
बहुत धन्यवाद लखन यादव जी आपका, बहुत धन्यवाद हिमांशु पांडे, आपको बहुत शुभकामनाएं।
Thank you sir.
आप देश का नाम रोशन करें, वतन का नाम रोशन करें, और जब कभी भी आपको अपनी वीरता, शूरवीरता, साहस और संघर्ष दिखाने का मौका सीमाओं पर मिले तो आप अपनी पूरा हंड्रेड परसेंट देश को, वतन को दें, ताकि न केवल Indore का नाम रोशन हो सके वरन फोर्स एकेडमी का भी नाम रोशन हो सके।
Thank you sir.
देखते रहिए Digiana News, खबरों का सिलसिला जारी है, जारी रहेगा। नमस्कार।